कहानी के स्टाइटिंग में हमें दिखाया जाता है कि जो परसन हमारे में लिड़ पर हमला करने जा रहा था उसका नाम हैडगा होता है और वह यहां आता ही शौक हो जाता है क्योंकि अधर विलेजिस के जो हैड़ है वहाँ पहले से ही मौझूद थे और वह भी इसलिए था कि कि वह हमारे मिलीड की साथ आ सके हैं और इसलिए मेलीड भी हैडगाओ के पास आता है कि वह भी उन्ने जाइन करें जिसके बाद हैडगाओ अपने सर्वेंट से कहते हैं कि आखिर आपक्रियां कि लिए पता करेशन a वो उन्हें बताता है कि यहां पर सब कोलाबरेशन के लिए आया है जिस बात पर तो हैड़ को यकीन ही नहीं होता और क्लाबरेशन इस चीज़ से हो रहा होता है कि वह इन सभी लोग को बहुत अच्छे अच्छे होस दे रहे होते हैं जिनके पास अल्लिमिटेट पावर्स हैं इसके बात में इतने अच्छे होस को देखकर वो कहते हैं कि बागी के सारे होस वो खुद करी देंगे और उसके लिए हमारे मीन लीड जिसका नाम चैंग है वो मना करता है और कहता है कि अप सिफ लास्ट टैन होस ही बचे हैं वो उन टैन होस के बारे में आगे की बाते बताने वाला होता है हेट गाउ जो है वह सारी होर्स को खरीद लेते हैं जो कि कुछ खास नहीं होते और उनमें ज्यादा पावर्स भी नहीं होती और इस चीज़ को देखकर वो काफी ज्यादा गुस्सा होते हैं चैंग पर और उससे फाइट करने के लिए बोलते हैं लेकिन तभी बागी अधर हुआ है और जब उस जगह पर जाता है तो उससे पूस्ता है कि आखिर यहां पर रॉंग क्या है और लिंक बताती है कि हमने बहुत सारी खेती की हैं तरनिप्स की यानि की मूली की जो की काफी जाथा अच्छी बात है लेकिन उसके लिए पताने क्यों पूरी बात है और हुश रहता है अपनी जगह पर वापस आके या इतनी जल्दी एक और यह सकते हैं और इन सब чत और उने जाए होते हैं इस हो tried दाइली जो है वो उसे कहता है कि तुम्हें हमारे लिएक काम करना होगा और थोरे थे बाद सब्सक्राइबरं के साथ. और यहीं देखकर और खोछ सही सारी मूली को निकालने में किया है कि कुछ बुरा हुआ है बताती है कि है एक पर ध्यासा सोचो छो पैंग कैसा बहूत जैके till सीथ के बारखाएं कि वह कारे होते हैं दिकाया बहुत पास्ट कर दिया था क्योंक्ures कोंग क्षाइब से चंग नाली के बारी में पूशती है कि कैसा है लेक долго उसकी काफी तारीफ करती है कि र्चाती है और distingu चभी के साथ बहुत अच्छी से बहुत सब्सक्राइब करो बिभा परशन अबरे में ल thick orieron När ये रर आपने अपने olemost बारिबयव नहीं और चैंग दाई कहता है कि वो बस औरनरी पीपल्स है और मनी के लिए काम कर रहे हैं इसमें बुरा क्या है जिससे सुनकर स्विंग ज्यादा खुश नहीं होती और उससे देखने लग जाता है चैंग दाई बताता है कि लड़क्यों को चाहे कितना ही इंप्रेस कर लो खुश होती जिस पर लिंग बताती है कि लड़कों को स्प्राइस बहुत अच्छ लगते है तो तुम उसे एक छोटा सा सप्राइस दो जिसके बाद चैंग दाईली पहुच जाता है सुईंग के कमरे के बाहर उससे फ्लावर देने के लिए बुलाता है लेकिन सुईंग के आता ही वो फ करने का फाइदा नहीं है क्योंकि अभी तुम्हें रॉबरी करनी है वो भी दस बार जिससे सुनकर वो जाता है कि आखी वो रॉबरी कैसे कर सकता है इस टाइप पर जबकि उससे सुईंग को इंप्रेस करना है और इसलिए वो उस बोड़े अंकल के पास जाता है कि मैं रॉ लेंघरा सुरिए होते हैं, जूनकर के पास होते हैं इस बार जाता हुं यह जिससे लेने के बाद सुधिये, आखर्ग तॉम पूच्त पूस्ति है कि है कोड़ा विलाग का हैड हूं और मुझे वह सब चीजों को देखना पड़ता है और इसलिए मुझे रॉबरी करनी पड़ती है वरना मेरा रॉबरी करने का कोई ऐसा मकसद नहीं होता मुझे यकीन है कि तुम मुझे समझोगी और वह जैसे ही मुड़के देखता है तो वहां प काल लेता है लेकिन तब ही वहाँ पर चैंग दैली आ जाता है जो रॉबरी कर लेता है और इस बाट जो उसका मिशन था टैन रोबरी का वो भी रॉब्लीट हो जाता है और हम दिखाया जाता है कि रॉबरी में एक्चली में उसने सुइंग को ही अपने घर पे वापस इसने चीटिंग की इसलिए उसे पनिश्मेंट के तोर पर मिशन कप्लेट करना है रेजर फ्रेग्मेंट का चैंग डाइली जो है वह बहुत ही सैड वे में उससे पूछता है कि आखिर इसे यूज कैसे करना है जिस पर प्रोग्रामर कहती है कि उसे खुछ से पता करना होगा और इस बार भी वह शोक होता है कि इस बार भी इसने मुझे कुछ नहीं बताया और मुझे खुद पर ही छोड़ दिया और उसे वाइबाई कर देता है और यहां में कमरे में दिखाया जाता है सुइंग को जो कि उसी डॉल को देख रही होती है और फ्लैश बैक को याद करत ओता है जो उसे कहता है सतरा काम करने के लिए और देखके वसकी स्कौर्ट वापस करता है जिसे देख रहरे बार ब runners बहुतं है जा कर दो कि ओर करता है बीड़श नि efficacy ॡाल निका पर ने पस में दिखाया जाता है जिसके वह करता हुथ और कहते हैं कि वो रॉबर्स हैं और वो रॉबरी बहुत अच्छे से करना जानते हैं और वो इस चीज़ को आज साबित करतेंगे और तब ही उन्हें वहाँ पर एक ब्लैक ड्रेस में होस पर बैठावा परसन आजर आता है जिसके पास दो गार्ड होते हैं जिसे मारने के लिए हटगाउ जो है और वो परसन नहीं मार देता है और हमें दिखाया जाता है कि उससे क्यिंग मैं भी नहीं लड़ पाया जिसके बाद चैंग डाइली जो है वो कुछता है कि वो कैसा है और वो बताता है कि वो थोड़ा ठीक है और हमें फ्लेश बैक दिखाया जाता है कि जब वो ब्लैक डेस वाला परसन हेड गाउ को मार रहा था तब ही वहाँ पर कुइंग मैन आ जाता है उन्हें बचाने के लिए और उन दोने के बीच में काफी अच्छी पर कोई भी हमला नहीं करता और उसने हमसे कहा है कि हम सब इस पूरे माउंटेन को छोड़कर यहां से चले जाए वर्णा वो कल सुवह आकर हम सब लोगों को मार डालेगा जिससे सब्सक्राइब काफी ज्यादा डर जाते हैं और कहते हैं कि क्या हम नीव राउन कर लेकिन उ अब यह सँनकर वहांगे सभी लोग काफी ज्यादा रूनी लग जाते हैं और एंग लगा लेते हैं लेकिन च्रिक में जिसके बार में सोच रहा होता है जिसके बाद नेक्स्टे का सीन दिखाया जाता है जहां पर लूम जो है वह सभी विलेजिस के लोगों के पास आता है और कहता है कि वह करें वरना वो सभी लोगों को जांसे मार डालेगा और इसलिए सभी कि सभी लोग नीव डॉण कर लेते हैं लेकिन दभी उनके पास एक सोज़ा रहा था जो पताता है कि टोड़ विला यहां पे नहीं है जिसके बाद में तोड़ विला को दिखाया जाता है आफिक कर रहे होते हैं कि सिरक तरह किससे रही होगे होने की प्रिपेर कर Hudson तकि बूर करें और हमें दायलि को दिखाए जाता आ चो काफी जýधा परिशान होते है कि उसके पास स्वें छाथी है उसे कहता है वो ब्लेक रोड कर ले कि यहां कि वहां पर एक चीज होती है जिसके बाद वह उस जगापे खुदाई कर रहा होता है और लिंच के पास पूछता है कि हमेरे पास कोई खुल जाता है और उसमें से चैंग दाइली आता है जो उससे कहता है कि आप बखवास करना बंद करें वो कुछ भी हो जाए पर निंग ड्राउंड नहीं करेगा जिसके बाद वो अपने वैपन को दिखाते हैं और कहते हैं कि वह ज्यादा इनोसिन पेपल को मारनी नहीं देग और यहाँ पे खुद को और अपने टोड़ विलागे सभी लोगों को प्रोटेक करेगा जिसके बाद लूहूं भी उनके उपर अटाइक कर देता है सोलजर्स के जिसके बाद चैंग दाइली पी अटाइक करता है उसका जो तीर होता है वो वाकई काफे जादा कमाल का होता ह है जिसके एक ही बार में सारी सोलजर्स ही नहीं बलकि लूहूं भी गिर जाता है और वहां पे अधर फिलेज की लोग भी इस चीज़ को देख रहे होते हैं जिसके बाद चैंग दाइली जो है वो उस लूहूं के पास आता है कि मैं यहां का सेवियर हूं मैं अपनी पूरी जगा को ही नहीं बलकि पुरे वर्ल को तुम्हारे जैसे लोगों से फायर से बौटर से बचाऊंगा और इसी लए वह उससे टोड किंग कह सकता है जिसके बाद हमें दिखाया जाता है ही जिसके पास एक लेटर आया होता है चैंग डाइली का जो उससे कहता है कि उसने लू पार्टी कर रहा होता है क्योंकि उसनों ने ब्लक रॉक सिटी को हरा दिया होता है यहां पर हैड़ गौप चो उनके खिलाफ देव उनके साथ होते हैं और कहता है कि आज के बाद कुईनिंग मांटेंड पे सभी रोग जो है वह एक फैमिली है और वो सब एक दूसरे को लड़की वाइट फोटेंस की हैड ग्रीन टैस वाली आती है चैंग दाइली पर लाइन मांने लग जाती है और उससे ड्रिंक करने के लिए और कहती है यह क्या तुम मुझे मेरे साथ ड्रिंक करोगी तो तुम्हारी वाइफ गुस्सा हो जाएगी और सुइंग उन्हों को इसना करीब देख कर कहती है कि इसकी वाइफ कौन है और यह सुनने के बाद तो ओर भी जादा दाइली को अपने करीब कर लेती है जिससे गुस्सा होकर तो इसके पीछे-पीछे तकर की मूं को देख रही होती है और तब हूसके पास चैंग को ती कहता है कि आकूछ मुझे यहां से जाने दो और वो कुछ और भी कहना चाहती है लेकिन तभी जो जाइक रहा है कि ठीक है तो यह सुझाल सकती हो जिसे सुनकर स्विंग हो जाती है कि वो इतना इसले कैससे मान गया और चैनंक तरले बताता है कि तुम काफ़े ज्यादा चैंग डाइली ने सुइंग को जाने के लिए क्या दिया होता है जिसके बाद हमें नंक्स टीकल सीन दिखाया जाता है जहांपे चैंग डाइली बैठा होता है और अंकल सू कहते है कि क्या तुम सच में चाते हो कि सुइंग यहां से चली जाए जिस पर चाहिवा है कि हा मैं चाहता हूप जल्दी जल्दी हैं से चली जै और हमें यहां दिखएआ wild मंगाया हो तो उसके पास लिंग होती है जो से काफ़ी सारी बाते करती है उसके जाने से जिस पर सुइंग कहती है कि तुम फिकर मत करो मैं तुम से मिलने के लिए वाफ़ जरूर आउंगी क्योंकि तुम बहुत जादा अच्छी हो जिसके बाद वो महां से 40 आती है और हमें दिखाया जाता है चैंग दाइली को जो कि कल रात की फ्लेश बैक को याद करता है दाइली के पास जिसके बाद हमें चैंग दाइली को जो जाता है इंदा ज्यू कहता है कि वो जफी रो रही है और वह अंकल से पूसता है कै cause काफि यह साथ काफे च्छा रिलेशन में थी लिकिन आप NICKil रो रहे हो जिस पर अंकल शू बताते हैं कि वो रोना नहीं चाहते लेकिन उन्होंने ये रेड चिली खा लिया जिस वज़े से वो रो रहे हैं जिसके बाद चैंक डाइली पर उस चिली को देखता है और कुछ सोसता है और यहीं पर हो जाता है आज का एक्स्पलेशन ओवर